सो हे गाइस, आज है हमारे पास Oppo A77 और आज मैं आपको इसी के Special Features बताने वाली हूँ। डेफिनेटली ही आपको वो फीचर्स पता नहीं होंगे जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए फर्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने ये एप्लीकेशन अभी ओपन कर लिया है, अब आप इससे पहले वाली एप्लीकेशन में स्विच करना चाहते हैं, जाना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर इस बटन को दो बार प्रेस करना है तो आप उस एप्लीकेशन में चल जाएंगे और वापस आना है तो फिर आप दो बार प्रेस करेंगे तो वापस आ जाएंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। जैसे कि ये हमारी थ्री फिंगर से ऐसा करेंगे तो स्क्रीनशॉट लग जाता है, मगर ये तरीका ना पुराना हो गया, मैं नया बताती हूँ। आप ये पावर बटन को प्रेस करके रखेंगे और ये बटन को तो भी स्क्रीनशॉट लग जाती है। और जैसे कि आप छोटा सा स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ स्क्रीन पर टच करके रखना है और ऐसे स्वाइप कर देना है, तो आप यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और यहाँ से आप उसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं, राउंड वगैरह। और यदि आपको खुद से राउंड बनाना है तो आप वो भी बना सकते हैं, मतलब अपने हिसाब से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर भी ना आपको बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि वन हैंड मोड हो गया, फ्लिपसिक विंडो हो गई, ये सभी क्या होते हैं आगे मैं आपको बताने वाली हूँ। अभी आपको पर्सनलाइजेशन पर क्लिक करना है, यहाँ से अग्री कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर भी बहुत सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि वॉलपेपर, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको बहुत सारे वॉलपेपर अमेजिंग अमेजिंग इंटरेस्टिंग से वॉलपेपर देखने के लिए मिल जाते हैं। और इसमें ना आपको एक लाइव वॉलपेपर भी देखने के लिए मिलता है, जैसे कि ये हवा महल वाला, ये ना एकदम अमेजिंग वॉलपेपर है, मतलब कि मॉर्निंग के टाइम में मॉर्निंग जैसा रहेगा, इवनिंग के टाइम में इवनिंग और नाइट हो जाएगी तो ये नाइट टाइप रहेगा, मतलब टाइम के हिसाब से ये वॉलपेपर चेंज होते रहता है। और यहाँ आप मोर वॉलपेपर के ऑप्शन पर आकर वॉलपेपर को डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपके मोबाइल में सिम डली रहेगी, नेट चालू रहेगा तो आप यहाँ से वॉलपेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मेरे में नेट चालू नहीं है, ना ही सिम डली हुई है, इसलिए यहाँ कुछ भी नहीं दिखा रहा है। अब आपको बैक आना है और यहाँ थीम्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो एक थीम तो आपको पहले से ही यहाँ पर डिफॉल्ट मिलेगा और ओपन थीम के ऑप्शन पर जाकर आप थीम स्टोर से थीम भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपका नेट चालू होगा तब। और आपको यहाँ पर पेड थीम भी देखने के लिए मिल जाते हैं, फ्री थीम भी देखने के लिए मिल जाते हैं। पेड थीम में पाँच मिनट का ट्रायल वगैरह भी मिलता है। अब आपको बैक आना है, आइकन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ से ना आइकन के शेप को कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि मटेरियल हो गया, बबल्स हो गया, और कस्टम में जाकर आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अग्री कर देना है। अब आप इसकी शेप को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये विंडो हो गया, यहाँ पर आपको बहुत सारे शेप देखने के लिए मिल जाते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और फोरग्राउंड के ऑप्शन पर जाकर आप जो आइकन के अंदर के जो आइकन होते हैं ना, उनका साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। और आइकन के ऑप्शन पर जाकर आप आइकन के साइज को भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। और यहीं पर आपको अभी आपको यहाँ आइकन के नेम दिख रहे हैं, जैसे कैमरा हो गया, मैसेज हो गया, टूल हो गया, आप इसके भी साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं, फॉन्ट के साइज को।
लार्ज रखना है, एक्स्ट्रा लार्ज रखना, मीडियम आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। अब आपको बैक आ जाना है। यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है क्विक सेटिंग का, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। क्विक सेटिंग मतलब जो ऊपर हमारे स्टेटस बार के जो आइकन होते हैं ना, उन सभी को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि हमने ये अभी विंडो में कर लिया तो आपको आइकन विंडो में दिखाई दे रहे हैं और आप यहाँ पर बहुत सारे शेप मिल जाते हैं, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। यहीं पर आपको कलर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो आप यहाँ से ना अपनी सारी यूआई के कलर को चेंज कर सकते हैं। जैसे जैसे कंट्रोल पैनल के आइकन होते हैं उनके कलर चेंज हो जाएंगे, सेटिंग वगैरह सारी चीजों के कलर चेंज होने वाले हैं। आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, क्लासिक वगैरह आपको जो करना है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। और यहीं पर आपको मैचिंग वॉलपेपर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, मतलब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जिस कलर का भी आपका वॉलपेपर होगा ना उसी कलर की आपकी सारी यूआई देखने के लिए मिल जाएंगी। सेटिंग वगैरह या कंट्रोल पैनल के जो भी आइकन वगैरह है ना वो सारे आपको वॉलपेपर के हिसाब से ही देखने के लिए मिल जाएंगे। और कस्टम पर जाकर आप कलर को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जैसे पिंक, ग्रीन, येलो, आप आपको जो कलर पसंद हो आप उसके हिसाब से यहाँ पर कलर भी चूज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। आपको बैक आना है और यहीं पर फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप फॉन्ट के साइज को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे ओप्पो सेंस हो गया और मोर फॉन्ट, और मोर फॉन्ट पर जाकर आप बहुत सारे फॉन्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अभी मेरे में नेटवर्क कनेक्ट नहीं है इसलिए यहाँ पर नहीं हो रहा, बट आपके में हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। तो जैसे आपने ये एप्लीकेशन खोल के रख लिया है, अब आपको कुछ ऐसा करना है और ऊपर आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है फ्लिप स्क्रीन का, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब ये स्क्रीन फ्लिप हो गई है, आप नीचे से एक और कोई भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं और आप यहाँ से उसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। तो आपको यहीं पर जाना है, ऊपर आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है फ्लोटिंग विंडो का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक और विंडो आपकी तैयार हो जाती है। आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं, छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और ये हाइट भी हो जाती है और आप यहाँ से इसे ओपन भी कर सकते हैं। और अगर आप इसे बड़ा करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, तो ये विंडो बड़ी भी हो जाती है। देखो यार, आपको वीडियो पसंद तो आती होगी तो फिर लाइक कर दीजिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। तो आपको सेटिंग में आना है और यहाँ पर home screen and lock screen के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, स्टैंडर्ड और ड्रॉवर। जैसे कि अभी ये ड्रॉवर में है तो हमारे एप्लीकेशन आप इस तरह से भी निकाल सकते हैं और ऐसा ऊपर करके भी निकाल सकते हैं। अगर आप इसे नहीं चाहते हैं, स्टैंडर्ड मोड पर चाहते हैं तो आपको स्टैंडर्ड मोड पर कर देना है और यहाँ से स्विच कर देना है। अब आप देखेंगे कि आप कितने ही क्यों ना ऐसा कर लें, बट आपकी मेन्यू नहीं निकलने वाली है। और अगर आपको पहले जैसा चाहिए तो आप यहाँ से सिंपल ड्रोवर मोड पर कर देते हैं और यहाँ से अप्लाई कर लेना है। इसके बाद आपको स्विच करना है। तो अब आप ऐसा करेंगे तो वो सारी एप्लीकेशन बाहर निकल कर आने वाली है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। तो आपको यहीं पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है आइकन पुल डाउन गेस्चर का। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और ये पहले से बंद रहेगा तो आपको यहाँ से ऑन कर देना है। इसका मतलब क्या होता है ना गाइस कि जैसे कि अभी ये ऊपर वाली जो एप्लीकेशन मुझे चलाना हाथ तो नहीं जा रहा है वहां पर, तो आप अपने हाथ से कुछ ऐसा धीरे से प्रेस करेंगे तो वो सारी एप्लीकेशन नीचे के साइड आ जाती हैं। फिर आप एक ही हाथ से अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं और यहीं से भी आप उन एप्लीकेशन को चालू भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। तो आपको यहीं पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है डबल टैप टू लॉक का, आपको इसे ऑन कर देना है। जैसे ही आप अपनी स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे ना तो फोन ऑटोमेटिक ही बंद हो जाएगा। आपको यहीं पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है swipe down on home screen, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अभी ये ग्लोबल सर्च पर है। जैसे क्या होता है ना, आप कुछ ऐसा करेंगे तो आप यहाँ से कुछ भी चीजें वगैरह सर्च कर सकते हैं। हमारा ड्रॉवर निकल कर नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से नोटिफिकेशन ड्रॉवर पर कर देंगे तो फिर आप जैसे ही ऐसा करेंगे तो नोटिफिकेशन ड्रॉवर बाहर निकल कर आ जाएगा, इस मतलब कि स्टेटस बार। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की। यहीं पर आपको राइज टू बैकअप का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है तो आपको इसे ऑन कर देना है। तो आप अपने हाथ को कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो आपका फोन ऑटोमेटिक ही चालू हो जाएगा। और नीचे आपको double tap to backup screen का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आप इसे ऑन कर देना। और जैसे कि आपका ये फोन बंद रहेगा और आप डबल टैप करेंगे तो फोन ऑटोमेटिक ही चालू हो जाएगा। और यहीं पर आपको लॉक स्क्रीन मैगजीन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, यहाँ से कंटिन्यू करना है, फिर एग्री कंटिन्यू कर देना है, एग्री कर देना है। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है ऑटो अपडेट ऐप को, तो आपको यहाँ से ऐप वगैरह को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद क्या होगा ना गाइस कि जितने बार आप अपने फोन को लॉक अनलॉक करेंगे ना उतने बार वॉलपेपर चेंज होते जाएंगे, अलग अलग वॉलपेपर आपको देखने के लिए मिलेंगे। यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है वॉलपेपर का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर अपने वॉलपेपर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप गैलरी में जाएंगे, एल्बम में चले जाएंगे, आप यहाँ से एल्बम भी सेट कर सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं अपने फोटो के वॉलपेपर तो वो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो आपको लॉक स्क्रीन होम स्क्रीन पर ही आना है और यहाँ पर आपको क्लॉक स्टाइल का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अभी ये हमने वर्टिकल में कर दिया तो आपको क्लॉक कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिलेगी वर्टिकल में, और अगर आप हॉरिजॉन्टल पर कर देते हैं तो क्लॉक हॉरिजॉन्टल में देखने के लिए मिलेगी। ये सेंटर पे क्लॉक आ गई है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है रिसेंट टास्क मैनेजर का। तो अभी ये हमारा बंद है, तो क्या होता है ना गाइस कि अभी आपको यहाँ कहीं पर भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि रैम हमारी कितनी है, कितनी यूज हो गई है या फिर कितनी बची है। अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी कि हमारी कितनी रैम अभी अवेलेबल है और कितनी खर्च हो चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से ये लाइट मोड है पहले से, तो आपको डार्क मोड कर लेना है। आपकी आईज के लिए ये सेफ्टी फीचर्स होता है और मेरे हिसाब से तो आप एनी टाइम डार्क मोड ही करके रखना, इससे आपकी बैटरी वगैरह भी बचती है। और यहीं पर आपको डार्क मोड सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप डार्क मोड के कलर को भी और इन्हेंस कर सकते हैं, जैसे कि आपको मीडियम में करना है या फिर ये वाला हो गया या फिर इन्हेंस में करना है तो आप इन्हेंस भी कर सकते हैं। आपको डार्क मोड के कलर भी बहुत अच्छे देखने के लिए मिलेंगे। Adjust wallpaper on dark mode का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यदि आप वॉलपेपर में डार्क मोड चाहते हैं तो आप यहाँ से वो भी कर सकते हैं। और नीचे adjust icon to dark mode का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आइकन में भी डार्क मोड अप्लाई हो तो आपको इसे ऑन कर देना है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो आपको यहीं पर आई कंफर्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आपको यहाँ से उसे ऑन कर लेना है। यह आपकी आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। जैसे कि आप नाइट में फोन यूज कर रहे हैं तो आपकी आईज के लिए ये सेफ्टी के लिए ये ऑप्शन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको वार्म करना तो वार्म कर देना, मीडियम रखना है या फिर कूल में रखना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं। आप वार्म कर देंगे तो वो कुछ ज्यादा ही डार्क देखने के लिए मिलेगा। और आप शेड्यूल के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से शेड्यूल भी सेट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है, कस्टमाइज के ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ टाइमिंग सेट कर सकते हैं कि आपको कितने टाइम के बाद डार्क मोड चाहिए। सो गाइस, वीडियो अभी बहुत ज्यादा लंबी हो रही है, मैंने अभी आपको इसके नॉर्मल फीचर्स ही बताए हैं। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको इसके स्पेशल और हिडन फीचर्स बताऊंगी, तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना ताकि नेक्स्ट पार्ट सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और वीडियो अच्छा लगा तो फिर एक लाइक करना तो बनता ही है। Thanks for watching this video.